वेल्कम बैक टू एनादर इलेक्ट्रिफिकेशन रिलेटेड वीडियो आज के वीडियो में मैं तरिपुड़ा के कैपिटल अगरतला के इलेक्ट्रिफिकेशन स्टेटेस की भाड़े में अपडेट देने वाली हूँ तो स्क्रीन पे अगर आपको जो अभी आलूमेलियम के बॉक्स दिख रहे हैं इस तरीके के बॉक्स का जो है अभी यहां पर कंस्ट्रक्शन चल रहा है सिग्नलिंग के लिए शायद यह यूज होता होगा सो यह देखिए उपर से भी मैं आपको दिखाती हूँ यह जो सेक्शन देख रहे हैं आप लोग प्लाटफॉर्म के बीच का सेक्शन है यह दो प्लाटफॉर्म के इस तरीके से यहां पर भी यह सब फिट किया जाएगा क्यूंकि यह इलेक्रिफिकेशन प्रॉसस के अंडर में आता है और फिलाल जो है यह काम चल रहा है और स्टेशन के आउटर में जो है ओएची पोल्स लगाने का जो बेज बनाया जाता है उसका काम चल रहा है यह अपडेट में आपको डिसमबर के लास्ट का देरियों सो डिसमबर 2023 के लास्ट तक यह काम हुआ है ताकि अगर आप ये वेडियो को बाद में भी देखें तो आपको मालूम पड़े। तो फिलाल जो है ये प्लाटफॉर्म के उपर इतना ही काम हो रहा है और OHE का कोई काम अभी प्लाटफॉर्म के उपर में होते हुए तो नहीं देखा है। इसका सिधा मतलब ये है कि ठोड़ा टाइम तो लगेगा इधर क्योंकि सिल्चर में भी जब इसा स्टार्ट हुआ था तब उससे और 6 महिना लगा था कम से कम पूरे कंपलीट होने में। इधर भी मैं एक्सपेक्ट कर रही हूँ कि 2024 के मिडिल तक तो लगी जाएगा पूरा रूट कवर होने में। जैसा मुझे लगड़ है। उसके बाद उमीद कर सकते हैं कि इलो को वगेरा स्टार्ट हो। अभी पहार सेक्शन है, लंडिंग और बदरपुर का सेक्शन है। वहाँ पर काफी सरे जगह में अभी तक कुछ भी काम नहीं हुआ है। इसलिए आज से बोला जाता सकता है कि इलो को अभी चलने में तो थोड़ा टाइम लगेगा। यह देखिए प्लाटफॉर्म के बीच में प्लाटफॉर्म का जो एडिया है, उसके उपर में इस तरीके से जो है मिट्टे की कुधाई की जारी है, और वहाँ पर जो है इस तरीके से इलेक्रिफिकेशन का काम किया जाएगा। तो यह एक अपडेट आप से शेयर करना था, क्योंकि मैंने यह पूरा ही रूट आपको दिखा दिया है, एक फुल फ्लाज़ड वीडियो मुझे एक डेडिकेट वीडियो बनाना था, सिर्फ और सिर्फ आगरतला स्टेशन के इलेक्रिफिकेशन को लेके, तो मुझे लगा यह वाला वीडियो में आप से शेयर करती हूँ, उमीद है यह वाले जानकारी आपको पसंद आई होगी, अभी नेक्स्ट क्या-क्या अपडेट आता है, वह मैं आपने अगले आने वाले वीडियो में आप से शेयर करती रहूंगी, कि कैसे क्या उड़ा है, तो उमीद है प